कल बलामपुर में तलित शात्रा के साथ तरिनिकों दोरा गैम रभ और उसकी हत्तिया दी गई जिसके बिरुद में आज दनांक एक अक्टूबर 2020 को समाजवादी पार्टी के जिला द्याच अधरनियर रामहर्स यादो एडवेकिट जी के निमेतर में मुखे मंतरी योगी प्रदेश का संबोतित ग्यापन जिला आधकारी बहरेच को सौपा गया खास रिपोर्ट अध्मन साह जिला समग दाता देख रहे हैं लगातार उत्तरपरदेश में कानून का राजपूरी तरीखे से धोस्त हो चुगा है कानून ब्यवस्था चोपट है देली हत्याओं और बलात कारों जैसी गंभीर घटनाओं का अमबार लगा हुआ है लेकिन ये सरकार मुख दरसक बन करके केवल माफिया सफाय के नाम पर अपने राजनेतिक प्रदुंदियों की हत्या करवा रही है इनकाउंटर करवा रही है उनके मकान दोस्त करवा रही है और पुलिस को लगा दिया है कि किसी तरीके से लोगतंत्र में विपच्च की आवाज उठने न पाए इसलिए सारे कि सारे पुलिस बल हम लोगों के पीछे लगा दिये गये हैं कि आप अपनी आवाज नहीं निकाल सकते हैं उधर बलादकारी एक बेटी के साथ बलादकार करके उसकी जीव काट रहे हैं और योगी बाबा उत्तरपरदेश की सत्ता में बैच करके हम लोगों की जीव काट रहे हैं कि आप कोई आवाज नहीं उखा सकते हैं और जिस तरीके से हाथरस की बेटी को पुलिस प्रसासन ने उत्तर परदेश के सरकार के इसारे पर किसी उसके परिजन को वहां तक नहीं जाने दिया और जबरन दाह संसकार करा दिया इसी प्रकार जैसे जो बल्रापुर की घटना हुई है वो भी एक दलिच छात्रा के साथ ह हुई है उसका पैर तोड़ा गया है कमर तोड़ी गई है उसका बयान मैंने सोचल मीडिया पर देखा है और इसके बाद अस्पताल ले जाते समय उसका दम तूड़ गया रात में दो बज़े उसको भी दफन कराया जाता है तो इस परकार से जो उत्तर परदेश में परकिरियत के कहें तहत फॉस्ट्रे कोट की अस्थाफ़ना करके इनको कडी से कडि सजा दिलाई जाए जिन लोगों ने हत्या किया है वलात कार किया है उन से फांसी से कम की सजा न दी जाए, पचास लाग रुपे का मुलाउजा किया जाए और पीडित परिवारों को एक एक उनके परिवार के सदस को नोखुरी दी जाए